nitish Kumar अगर NDA में होंगे तो लोजपा रामविलास का क्या रुख रहेगा, यह बड़ा सवाल उभर रहा है, क्योंकि nitish Kumar साल दो साल चार पाँच साल में इधर से उधर होते रहते हैं, उसी के नियमित कुछ सवाल हैं और साथ ही और भी सवाल हैं महिला आरक्षण बिल को लेकर। जो विपक्ष है वह ओबीसी और एससी एसटी की मांग कर रही है कि उनके भी कोटा में जो कोटा है महिलाओं का तैंतीस परसेंट का कोटा मिला है उसमें, और लैंड फॉर जॉब ज़मीन के बदले नौकरी मामले में तेजस्वी यादव के ऊपर चार तारीख को कह सकते हैं कि बुलावा आया है और उसके बाद अब उनको सुना जाएगा। इन तमाम बातों को अभी हम बात करेंगे। लोजपा रामविलास के उपाध्यक्ष हैं इंजीनियर रमेश जी। सर, जिस प्रकार से nitish Kumar नरेंद्र मोदी से मिल रहे हैं, नरेंद्र मोदी ही मिले उनसे, भोज में बैठे, अब भाजपा के नेता भी उतना कटाक्ष नहीं कर रहे हैं, अब आप लोगों की स्थिति क्या रहेगी NDA में?
देखिए, जहाँ तक लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की बात है, हम लोगों को दूसरे की थाली देखने की कोई आदत है नहीं।
हम्म, हम्म।
हम अपना राह चल रहे हैं। लोक जनशक्ति पार्टी की अपनी नीति है, अपना विजन है, हमारे पास अपने इतने सारे काम हैं कि हम दूसरे की थाली में नहीं देख रहे हैं कौन किससे मिल रहे हैं, कौन कहाँ आ रहे हैं, कौन कहाँ जा रहे हैं, इसकी हमें कतई कोई परवाह नहीं है।
नहीं, नीतीश जी आएंगे तो आप लोग गड़बड़ा जाइएगा।
लोक जनशक्ति क्यों गड़बड़ा जाएंगे? लोक जनशक्ति पार्टी अपने विजन पे काम करती है। लोक जनशक्ति पार्टी का विजन है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट। बिहारियों को किस तरह से, जो आज आप देखते होंगे जहां बिहार के बाहर बिहारी प्रताड़ित किए जाते हैं, हर जगह अपमान का पर्यायवाची हो गया बिहारी, इस अपमान को दूर करने के लिए हम लोगों ने जो एक अपना संकल्प लेकर के बिहार में चले, हम उस ओर ध्यान देंगे। अब कौन कहाँ जा रहा है नहीं जा रहा है, इस पर हम कहाँ ध्यान देंगे।
एक एक संकल्प आप लोगों का था कि नीतीश जी जिधर रहेंगे उधर हम लोग नहीं रहेंगे।
कोई संकल्प नहीं है। संकल्प है जहाँ बिहार और बिहारियों का विकास होगा, जो भी बिहार के विकास के बारे में सोचेंगे वो हमारे मित्र हैं, जो बिहार के विकास के बारे में नहीं सोचेंगे वो राजनीतिक रूप से हमारे दुश्मन।
मतलब नीतीश जी को स्वीकार कर लिया, अब नीतीश जी के साथ मिलकर चुनाव लड़ने के लिए तैयार है लोजपा रामविलास चिराग
नहीं, नहीं, नीति नीति कौन कह दिया, कौन कह दिया नीतीश जी के साथ मिलकर के चुनाव लड़ने के लिए? कहाँ भाई, आप कहाँ की बात करने लगते हैं आप लोग?
सब एकदम चल रहा है, जी ट्वेंटी में भोज किए मोदी जी जी और
अरे भैया, जी ट्वेंटी में वोट किए, वो एक औपचारिकता थी, उनको बुलाया गया था, वो गए। इसमें गठबंधन का कहाँ भी प्रश्न उठता है भाई?
अच्छा, अमित अमित शाह तीन महीना पहले बोले सब दरवाजा बंद, अब क्यों वहाँ बोले उत्तर बिहार में एकदम एक को शब्द बोले नीतीश जी।
क्या अमित शाह जी तो गांधी मैदान उस दिन बापू सभागार के कार्यक्रम में बोले ही थे कि सारे दरवाजे बंद हैं।
हम्म
अब ये भारतीय जनता पार्टी निर्णय लेगी, नीतीश जी निर्णय लेगी। आप हमसे पूछे कि हमारा क्या उद्देश्य है, हम क्या कर रहे हैं, हमारी पार्टी क्या करे, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का क्या उद्देश्य है भाई?
हम्म वो तो फंस जाएगी ना बीच में, नीतीश जी आएंगे तो सीट वो कम मिलेगा, सीट भी कम मिलेगा।
क्यों फंस जाए, क्यों फंस जाएगी भैया? बिहार समझ चुका है, बिहारी समझ चुका है कि कौन बिहार का भला करने वाला है, किसके आने से बिहार की भलाई होगी, कौन बिहार के बारे में दिन रात सोचता है।
हम्म
कौन बिहार में उद्योगों के बारे में सोचता है, कौन बिहार में पलायन रोकने की बात करता है। हमारे नेता आदरणीय chirag Paswan जी, मैं समझता हूं कि पिछले तीन साल से, जब से हमारी पार्टी अलग चुनाव लड़ी थी दो हज़ार बीस में, लगातार पूरे बिहार में घूम घूम करके देखने का काम कर रहे हैं, कहाँ क्या समस्या है और इस समस्या का समाधान क्या होगा।
पर जदयू के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं ललन सिंह, chirag Paswan से जुड़ा हुआ सवाल पूछा गया तो बोले ये लोग को कोई जानता है, ये लोग कहीं आता जाता है, बहुत बात बोले, बोले ये सबको क्या सवाल।
भैया ये तो आपके कैमरे गवाह हैं कि chirag Paswan जी को कौन जानता है। chirag Paswan जी को सुनने के लिए कितनी बेशुमार भीड़ उमड़ती है, आपके कैमरे गवाह, मुझे बताने की जरूरत है।
पर ललन सिंह स्वीकार नहीं कर रहे हैं ना, ललन
भैया ललन सिंह लगता है टीन का चश्मा पहन करके यदि देखते होंगे तो उनको नहीं दिख पाता होगा कि chirag Paswan जी की लोकप्रियता कितनी बढ़ रही है, या लोकप्रियता बढ़ने से अमूमन विरोधियों को थोड़ा जलन भी होता है, तो जलन के कारण हो सकता है उनको नहीं दिख पा रहा होगा या देखते हुए नहीं देख पाने का नाटक कर रहे होंगे।
चल रहे हैं।
तो इसका कोई इलाज है नहीं। आप जानबूझ करके यदि देखते हुए नहीं देखने का नाटक करेंगे तो इसका कोई इलाज है।
अच्छा चलिए, अच्छा चलिए, मतलब अब सब स्वीकार है, चचा भी स्वीकार है, नीतीश जी भी, सब एकदम आ जाएंगे NDA में, तो आप लोग भाग दौड़ नहीं कीजिएगा।
देखिए NDA में ना तो हम किसी को लाने वाले हैं और ना हम किसी को हटाने वाले हैं, वो अधिकार क्षेत्र ही नहीं हमारा।
हम्म हम्म
क्यों उस ओर हम अपना ध्यान दे करके अपना समय, पार्टी अपना समय क्यों व्यर्थ करे इन सब चीज़ों में अपना ध्यान देकर।
महिला आरक्षण बिल पे हम आते, अच्छा हाँ ये भी आपके आपकी पार्टी की तरफ से यह कहना आपका सही है, मगर एक महिला आरक्षण बिल पर तो अपना बोलिएगा ना।
बिल्कुल
विपक्ष बोल रही है कि ओबीसी सबसे शोषित कौन, जो शोषित महिला हैं, कहा जा रहा है कि उनको क्यों नहीं आप लोग समर्थन करें, आपकी NDA घटक दल ओबीसी एससी एसटी का मामला है।
भैया, महिला महिला ओबीसी एससी एसटी आरक्षण नीति पे हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय chirag Paswan जी ने लोकसभा में ही ये क्लियर कर दिया है कि भाई ये आरक्षण होना चाहिए, उनकी ही मांग है।
हम्म हम्म
ठीक है, निश्चित रूप से आरक्षण होना चाहिए। जो आरक्षण का एक पैटर्न है उस पैटर्न को फॉलो करना चाहिए।
हम्म
हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने क्लियर कर दिया है।
अभी बात आ रहा है land for job, Tejashwi Yadav को बुलावा आया है कोर्ट द्वारा, ये अब सीबीआई ईडी का तो इस्तेमाल करबे करती है बीजेपी, आरोप लगा रही है आरजेडी। अच्छा सीबीआई ईडी पर पहले बात कर लेते हैं जी।
मुझे ये बताइए, इस्तेमाल क्या होता है भाई? सीबीआई संस्था किस लिए बना है? सीबीआई संस्था इसीलिए बना है ना कि इस तरह के घोटालेबाजों को उसका पर्दाफाश करे, उसके जड़ तक जाए, क्या कारण है, उसके सही को सही, दूध को दूध कहने तक पहुंचे।
तो NDA के नेताओं पे क्यों नहीं हावी होती है सीबीआई ईडी, जो विपक्ष में रहती है उसी पे हावी हो रही है ना, इसीलिए सवाल उठता है
नहीं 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 नहीं, ये ये मानसिकता बना लिया है लोगों ने कि सिर्फ विपक्ष पे ही सीबीआई कार्रवाई करती है।
जी।
सीबीआई हर किसी पे कार्रवाई करती है जो भी किसी तरह के घोटाले में लिप्त हैं सीबीआई तक केस पहुंचती है, सीबीआई उसकी जांच करती है।
पर नीतीश जी, लालू जी तो बोल रहे हैं कि यह सेंट्रल गवर्नमेंट का तोता है, लालू जी तो बोलते ही रहते हैं।
एक चीज़ बताइए, एक चीज़ बताइए ना, नीतीश जी आज की डेट में NDA में नहीं है ना, नीतीश जी पे क्यों नहीं सीबीआई इंक्वायरी हो रही है?
आप तेजस्वी भी नहीं,
इसका जवाब नीतीश जी स्वयं दें, उन पे क्यों नहीं सीबीआई इंक्वायरी हो रही है? यदि विपक्ष में सब लोगों पे सीबीआई ही इंक्वायरी करती, उन पे क्यों नहीं हो रही है? आखिर तेजस्वी जी पे ही क्यों हो रहा है, लालू जी पे ही क्यों हो रहा है? इसलिए कि घोटाले में नाम है लालू जी का, घोटाले में तेजस्वी जी का नाम है, इसलिए उन पे इंक्वायरी हो रही है। नीतीश जी को अपने सवालों का जवाब स्वयं मिल जाएगा, उन पे इंक्वायरी नहीं हो रही है। इसका स्पष्ट मतलब है कि विपक्षियों, सारे विपक्षियों पे सीबीआई कार्रवाई नहीं करती।
सारे विपक्षियों पर सीबीआई कार्रवाई नहीं। अभी आप लोगों का पार्टी का क्या हलचल चल रहा है?
बहुत बढ़िया हाल चाल चल रहा है।
तैयारी उयारी
अभी पार्टी हमारा पूरे प्रदेश में संकल्प यात्रा हम लोग निकाले हुए हैं। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय राजू तिवारी जी के नेतृत्व में बिहार के सारे जिलों में संकल्प यात्रा निकला हुआ है। हम लोग हर जगह घूम घूम करके और बिहारियों को, संपूर्ण बिहारियों को एक संकल्प लेने के आह्वान कर रहे हैं कि जो भी व्यक्ति, जो भी नेता बिहार और बिहारियों का विकास की बात करता है, आप लोग उसको अपनाएं, उसको आप अपना समर्थन दें, आप अपना सहयोग दें।
तो विकास तो सबसे ज़्यादा नीतीश जी कहते हैं कि हमने किया, नीतीश जी को अपनाएं।
कह कहने से क्या होता है भैया विकास? आप पटना जैसे शहर में जो प्रदेश की राजधानी है, आप कोई सड़क ऐसा नहीं जिसमें गाड़ी 30-40 किलोमीटर के स्पीड में चल सकता है।
अभी गंगा जी के किनारे वाला रोडवा देखे हैं जो गया है वो जीरो माइल वहाँ तक, एम्स से ने नीतीश जी उसका उद्घाटन किए।
क्या विकास कर दिए भैया? अरे अरे बी बीस साल के शासन काल में एगो ही गंगा जी वाला रोडवा तो कै जगह इसको भंजाइएगा भाई? एगो गंगा जी वाला रोडवा को कै जगह भंजाइएगा? अभी गली में जाइए गटर खुला हुआ मिलेगा आपको, थोड़ा सा पानी पड़ जाता है तो आप जूता पहन करके नहीं निकल सकते हैं, जूता खोल के सर पर रखना पड़ेगा। क्या विकास की बात करते हैं भाई?
पर जदयू पूरा कहती है बिहार बदल दिए, नीतीश जी भी कहते हैं पहले कैसन था।
एक चीज़ बताइए ना, कितना इंडस्ट्री लगा दिए nitish Kumar जी? विकास कैसे होता है? रोजगार के लिए क्या कर दिए nitish Kumar जी? आज भी जो 20 साल पहले बिहारी जिस रेशियो में पलायन करते थे, उससे दुगनी संख्या में आज के डेट में पलायन कर रहे हैं। तो क्या विकास कर दिए? विकास कर देते आप रोजगार बिहार में रह करके बिहारी यदि अपना रोजगार कर लेता, अपना भरण पोषण करता, अपना जीविका चलाता, परिवार पाल लेता, तो मान लेते कि आपने विकास किया। आज भी बिहार से बाहर लोग जा करके रोजमर्रा की ज़िंदगी जीने के लिए मजबूर है। किस विकास की बात करते हैं?
अब मैं बात करता, अब नवादा के भी प्रभारी हैं ना पार्टी की तरफ से,
बिल्कुल है।
नवादा का प्रभारी हैं, नवादा लोकसभा के लिए बड़ा, हाजीपुरा जमुई तो चर्चा में रहता ही है लोजपा के रामविलास की तरफ। नवादा से क्या हाल चाल है, मिलेगा आप लोग के कि?
देखिए, सीट नवादा या कोई भी सीट, कौन सा सीट मिलेगा, कितनी सीट मिलेगी, ये गठबंधन के भीतर की बात है और ये हमारे स्तर का सवाल है ही नहीं।
हाँ। हम्म। तो माहौल क्या है, आप लोग तो अपने तरफ से बोलिएगा,
ये सवाल राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के स्तर का है, ये मेरे लेवल का सवाल ही नहीं है। भैया, हम लोगों का काम है संगठन को घर घर तक पहुंचाना।
मतलब सब निर्णय एक ही आदमी करेगा, आप लोग भी कुछ।
नहीं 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 नहीं, हर चीज़ के लिए मतलब दायरा बटा हुआ है ना। जो मेरे दायरे में आता है, जो मेरे अधिकार क्षेत्र में आता है, इतना ही आता है कि हर घर तक अपनी पार्टी का विजन हर व्यक्ति तक पहुंचाने का काम करना है। बीइंग ए लोक जनशक्ति पार्टी, देखिए हम वो उम्मीदवारी का सवाल, ये तो सवाल ही गलत है।
कौन उम्मीदवार रहेंगे आप लोग के तरफ से अगर नवादा मिला था? हम्म।
कौन उम्मीदवार रहेगा, पार्टी निर्णय करती है, पार्टी जिसको उम्मीदवार बनाएगी वो उम्मीदवार रहेगा।
तनी मनी तो आप लोग जानते होंगे, जैसे तू चार आदमी में।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ये पार्टी के ऊपर डिपेंड करता है।
हम्म।
पार्टी जिसको भी उम्मीदवार बनाएगी, पार्टी पार्लियामेंट्री कमेटी है, पार्लियामेंट्री कमेटी रिकमेंड करेगी, उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जिसको भी उम्मीदवार बनाएंगे।
हम्म। हम्म।
मैं पार्टी के सिपाही होने के नाते सिर्फ अपना दायित्व निभा सकता हूँ। पार्टी जिसको भी उम्मीदवार बनाएगी, मैं तन मन धन से, तहे दिल से उसके साथ लग करके और खड़ा रहेंगे ट्वेंटी फोर आवर।
खड़ा रहे। चलिए, तो ये बात कर रहे थे हम लोजपा रामविलास के प्रदेश के उपाध्यक्ष हैं इंजीनियर रमेश कुमार जी। कई सवाल किए, उन तमाम सवालों का जवाब दे रहे थे। अभी के लिए इतना ही कहेंगे कि आप देख रहे हैं Jhakas Bharat, मेरा नाम रविकांत हुआ, धन्यवाद।